मैं तीन बाते इस वीडियो को शुरू करने से पहले बोलना चाहूंगा पहला मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ जो इस ओसम ट्रेलर और मुवी के टाइम पर जिन्दा हूँ क्या समय है जीने का दूसरा मैं कोई डीटेल नहीं छोड़ने वाला इस ट्रेलर के ब्रेकडाउन में तो अगर मेरे जितना ओसम फील करना चाहते हो तो इस वीडियो को मत देखो तीसरा मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि डीसी यू अपनी लगसी को यूज करने के बाद उसे रीबूट करने वाला है यह बहुत दुख की बात है दा फ्लेश का पहला ओफिशल ट्रेलर हमारे सामने आ चुका है और यह बहुत ही जादा ओसम है इतना ओसम कि मुझे ऐसा फील होला है कि डीसी को हमसे पैसे लेने चाहिए इस ट्रेलर को दिखाने के लिए यहाँ दो बैटमैन है, एक सूपरगर्ल है, दो फ्लैश है और मैन अफ स्टील का विलन जनरल जॉड भी है इसको कहते हैं परफेक्शन, हाला कि यह भी मानना पड़ेगा कि फैन्स के मन में दा फ्लैश मुवी को लेकर जो भी मिस्ट्री थी, उस मिस्ट्री का मेजर पार्ट इस ट्रेलर ने गायब कर दिया है जिनको हलका फुल का आइडिया भी है इस मुवी की सोर्स बुक का, वो लिटरली एक एक फ्रेम देखकर समझ जाएंगे यहां क्या होने वाला है क्या चीज़े सोर्स मैट्रील से अलग है और उनका अलग होना कितना ओसम है तो आईए ब्रेकडाउन करना शुरू करते हैं तो दोस्तों मैं हुमन से ना और आज मैं ब्रेकडाउन करने जा रहा हूँ दिल देला देने वाले और धरती हिला देने वाले इसका ध्यान रखते हुए चली शुरू करते हैं यह trailer 100% confirm कर चुका है कि The Flash बहुत awesome होने वाली है, तो पहले मैं जल्दी से आपको इसकी source story बता जाता हूँ, हम सबको पता है Barry time travel कर सकता है, वो time में पीछे जाकर अपनी मा को बचाना चाता है, क्योंकि इससे उसकी मातों जिंदा रहेगी ही, पर उसके पिता भी jail नहीं जाएंगे, जिनको पुलिस ने Barry की मा नौर आइलन के देथ के लिए उठा लिया, तो Barry time travel करता है, अपनी मा को बचाता है, पर इस वज़े से literally प्रेजेंट में सब कुछ बदल जाता है, और इसका result है Flashpoint Paradox, Bruce Wayne, Batman नहीं होता, Superman दुनिया के सामने नहीं आता, और Aquaman और Wonder Woman के बीचे वर्ड वार हो रही होती है, कोई Justice League नहीं है, इवन Flash के पास पी उसकी powers नहीं आई, पर यहां वो सब नहीं हो रहा जो बुक में हुआ, और इसका बहुत sense बनता है, DC, DCU की ही जर्णी यूज़ कर रहा है, इस स्टोरी का sense बनाने के लिए, जो कि बहुत अच्छी बात है, पर यहां बदला क्या, पहले यह देखते हैं कि क्या नहीं बदला, Flash टाइम में पीछे जा रहा है, चेक, Flash अपनी मा को बचा लेगा, चेक, Flash के पास पावर्स नहीं होगी, चेक, और दुनिया में कुछ बुरा होने वाला है, चेक, और उस बुरे से रोकने के लिए, बैरी को बैटमन की जरुवत है, चेक, तो यहां चेंज क्या हुआ, वो वर्ड वार वाला बुरा इवेंट, अब बन चुका है, जॉड का अर्थ पर अटैक करना, जो कि हमने देखा था, मैन ओफ स्टील में, पर टाइम में किये गए छेड़ खानी की वज़े से, सूपर मैन से पहले सूपर गर्ड अर्थ पर आगई, कॉमिक्स दो सूपर गर्ड टेकनिकली अर्थ पर पहले आने ही वाली थी, पर कुछ प्रॉब्लम्स की वज़े से, वो सूपर मैन के बाल आती है, इसके बारे में हमने डीसी चैप्टर वन एक्स्पेंट वीडियो में भी बात करी थी, तो वर्ल्ड इंजन से सूपर गर्डी दुनिया को बचा सकती है, जैसे सूपर मैन ने बचाया था, और इसलिए फ्लैश और बैटमैन गए हैं कारा जोरेल को मिलिटरी बेस से छोडाने, अब आप पूछोगे कि वो वहाँ कैसे पहुची और वो अभी तक अजाद क्यों नहीं है, तो कॉमेक्स में सूपर मैन के अर्थ पर आते ही उसको कैद कर लिया गया था, वैसे कारा को भी कैद कर लिया गया है, पता है क्या, आई ये इसको शॉट भाई शॉट देखते हैं, यहां बहुत कुछ है और मैं कुछ में इसने गरना चाहता, तो पहले शॉट में हम देख सकते हैं, बैरी को टाइम में पीछे अपने घर पर आते हुए, अब यहां तो बैरी सब कुछ ठीक कर चुका है, यहां वो सब कुछ ठीक करने वाला है, बिचिकली कॉमेट से रिवर्स फ्लैश, बैरी की मा को जान से मार देता है, अब पुलिस नहीं पता लगा पाते हैं किसने नौर आइलन को जान से मारा, तो वो सीन पर प्रेजेंट डॉक्टर हेंरी आइलन को उठा लेते हैं, यह चीज बैरी को मोटिवेट करती है फोरेंसिक एक्सपर्ट बनने में, ताकि वो इस मिस्ट्री को सॉल्व कर सके, पर अपनी लैब में एक बिजली के गिरने की वज़े से, और आज़ पास ये केमिकल्स के कॉंटेक्ट में आकर, बैरी बनता है स्पीट स्टर, कोई ऐसा वैसा स्पीट स्टर नहीं, फास्टेस्ट मैन अलाइव, तो यही है सारा खेल, यहां बैरी अपनी मा को बचाएगा, और कुछ वैसा नहीं रहेगा जैसा हुआ, यहां बैरी से शायद मार्कल कीटन का बैर्टमन पूछ भी रहा है, कि वो किसी भी टाइमलान में किसी भी युनिवर्स में जा सकता है, तो यहां इस युनिवर्स को क्यो बचाना चाता है, तो इस पर Barry कह भी रहा है क्योंकि इसी universe में उसकी माँ जिन्दा है तो basically Barry एक time traveling में किये हुए change को बनाई रखने के लिए बाकी changes में participate कर रहा है यहीं आगे हम Batman का काउल भी देख सकते हैं जिसके आसपास blood है यह clearly Michael Keaton के Batman का काउल है जो कि शायद इस पूरी story के बाद बहुत जखमी होंगे हमें अपना Batman भी दिख रहा है यहां फुल Christian Bale के Batmobile वाले vibe देते हुए यही हम नया suit भी spot कर सकते हैं Flash का फुल नया shoes के साथ भाड में जाए मेरे जूते मुझे यही shoes चाहिए अब यहां हम किसी को switch on या off करते हुए भी देख सकते हैं शायद यहां Barry power off कर रहा है Kara के room में जल रही red light का आगे हमें एक blast दिखता है और हम Kara को उड़ते हुए भी देख सकते हैं और यही हमें Barry time travel करता हुए भी दिख रहा है रात में बदल रहा है यहां वो photos में देख सकता है कि उसकी माँ जिन्दा है और उसकी family खुश है और वो अपनी माँ से भी मिल रहा है प्लस वो मिल रहा है अपने इस universe के version से अब यह अजीब बात है क्योंकि comics में जब Barry Allen time में पीछे आता है तब उसका कोई दूसरा version नहीं होता बलकि वो खुद अपनी जगा आता है जबकि यहां DC Marvel के वेरिंस वाला concept यूज कर रहा है प्लस यहां इस timeline और Barry के कपड़ों को देखकर reverse flash वाली vibe भी आ रही है और यही है अकेली mysteries movie को लेकर कि reverse flash यहां कौन है बैरी दूसरे बैरी को देखकर हरान है और होगा भी क्यों नहीं पहली बात तो खुद Ezra Miller भी Ezra Miller से डरता है दूसरी बात अगर मुझे मेरा एक और version देखा तो मैं इतना तेज भागूँगा कि flash मुझे नहीं पकड़ पाएगा तो दूसरा बैरी flash को ले गया पाने के लिए उसे क्या करना होगा उसे वही माहूल दुबारा बनाना होगा जिस माहूल में उसे उसकी powers मिली इसलिए यहां बैरी को जटका लग रहा है और वो जटका या कहें बोल्ट पहुचाने में बैटमेन का बैट मोबिल उसकी help कर रहा है पर सोचने का बात यहां यह है कि इसी बोल्ट से दोनों बैरी सूपर पावर्स गेन कर रहे है प्लस कॉमिक्स में तो पहले जटके में बैरी को पावर्स मिली भी नहीं जिसके लिए उसे दुबार अपने उपर बिजली गिरवानी पड़ी और यहां बैरी की शकल देखकर ऐसा लग भी रहा है कि वो दूसरी वार बिजली का जटका ले रहा है इसके बाद हम देख सकते हैं फ्लैश की आइकॉनिक रिंग कॉमिक्स में फ्लैश को जब भी तुरनत अपने कपड़े चेंज करने होते तो सूपर हीरो बनने के लिए तो वो अपनी रिंग से अपना सूट निकाल कर उसे पहनता था मतलब फ्लैश लाइट की स्पीट से आपके आगे कपड़े बदल रहा है और मोस्ट प्रभाइबली सूपर मैन उसको ऐसा करते हुए देख सकता है तो यहां रिंग में कपड़े दबे हुए हैं और जो मुड़े हुए हिस्से हैं वही फ्लैश को लाइटनिंग एफेक्ट दे रहे हैं यह बहुत कूल है अब यहां बैक्राउंड में बैन एफलेक का ब्रूस वेन बैरी को समझा रहा है कि टाइम के साथ छेड़ खानी ख़दरनाक है पर बैरी कहां किसी की सुनता है वह तो पुलिस की भी नहीं सुनता तब ही तो इतनी प्रॉब्लम है अब दूसरी दुनिया में हम देखते हैं जॉड को अर्थ पर अटैक करते हुए माइकल चैनन को वापिस इस अफ्तार में देखना सही में बहुत साइटिसफाइंग है प्लस वर्ल इंजन भी है यहां तो यूनिवर्स बरबाद होने वाला है और इन्वेशन शुरू हो चुका है इसलिए यहां जरूरत है उस एलियन की जो कि वर्ड इंजन को रोख सकता है या सकती है और वो एलियन है कारा सोरेल जिसे बैरी छोडाने आया है अब यहां एक और बात कहीं जा रही है कि इस दुनिया में कोई मेटा यूमन नहीं है इसका सेंस भी बनता है क्योंकि सूपरमैन की वज़े से ट्रिनिटी साथ हाई थी और सूपरमैन के मरने पर ही मदर बॉक्स एक्टिवेट हुए और कई सूपरहेरोस बाहर आए पर जब सूपरमैन ही नहीं है तो स्टेपन वुल्स तक मैसेज पहुचा ही नहीं पर अटैक करने का अब यहां हम मिलते हैं कारा से जिसे मिलिटरी वालोंने कैद कर रखा है और बिना सन के वो पावरलेस है इसलिए उसकी हालत ऐसी है और ऐसा भी लग रहा है कि यह जगा ही योटन हाइम है सूपरमैन सूट की वएसे वही बैक्राण वे बैटमैं वर से सूपरमैन और स्नाइडर कट का लॉजिक यूज हो रहा है तो अगर यह मूवी सूपरिट होती है जो कि यह सूपरिट होते हुए दिख भी रही है क्योंकि सोचके देखे कि अगर यहां वर्ल्ड इंजिन के एवेंट अभी हो रहे है तो बैटमैन को इतना बुढ़ा नहीं होना चाहिए था प्लस डैक्टर एंडी मस्चैटी अगर बैन एफलेक के बैटमैन को दिखा रहे है मूवी में इमोशनल एंगल के लिए तो मूवी की सोर्स बुक फ्लैश पॉइंट का एमोशनल एंगल ही तो लिया जाएगा जहां दूसरे अर्थ पर बूस वेंट के पेरेंट्स की जगा बूस मरता है और थॉमस वेंट बनते हैं बैटमैन फिर जब फ्लैश पॉइंट का एवेंट खतम होता है तब थॉमस वेंट बैरी को लेटर देता है दूसरे अर्थ पर अपने बेटे के लिए और यह होता है एमोशनल एंगल फ्लैश पॉइंट का और यही ट्रिगर करता है डूमस दे क्लॉक को भी आगे हम देख सकते हैं बैटमैन का एक्शन और जॉड की तबाही को इसी बीच हमें बैन एफलेक के बैटमैन का एक्शन भी दिख रहा है इस टेलर को देखकर एक चीज तो क्लियर है कि यह मोवी भरी होगी आउसम एक्शन सिक्वेंसिस से और यही मैं हमेशा से कहता है हूँ कि DC अगर अपनी खुद की आइकॉनिक स्टोरीज पर जादर रेलाय करेगा तो उसका रिजल्ट हमेशा जबरदस्ती होगा इसके बाद हम शासा चले कि सूपर गर को देख सकते हैं बैरी को बचाते हुए आगे बैरी वर्ल्ड एंजन की तबाई और दुनिया के खतम होने के बीच वापिस जा रहा है टाइम में पीछे शायद अपनी मा की देथ का जिम्मेदार बनने ताकि सब कुछ ठीक हो जाए और यही तो है फ्लेश पॉइंट परडॉक्स और फ्लेश के दुख का सबसे बड़ा कारण अगले शॉट में माइकल कीटन दुनिया को बता रहे हैं कि क्यों वो बैटमेन अवतार को आराम से पुल कर सकते हैं प्लस हमें दो फ्लेश दिख रहे हैं एक्शन में क्योंकि दो फ्लेश को उनकी सूपर पावर्स मिली थी सूपर गर्ड आगे जॉट और उसकी आर्मी की बैंड बजा रही है बट ध्यान रहे है वो ज्यादा पावरफुल नहीं है इसलिए हो सकता है कि वो वर्ल्ड इंजन को ना रोक पाए इसके बाद हम अल्टिमेट फ्लेश एक्शन देखते हैं जिसके लिए हम इतने सालों से वेट कर रहे हैं बैट मोबिल यहाँ जबरदस्त है और बैन अफलेक का नया सूट भी जिसका लॉजिक हमें मुवी में ही पता चलेगा और दूसरा बैरी शाय जोड पर अटैक कर रहा है अब यह जो शॉट है जहां कारा उटकर आई बैट मैन और बैरी को बचाने के लिए यह पिक्चर हॉल के लिए छोड़ना चाहिए था कई बार मुझे लगता है कि अच्छे शॉट जिनका नेचर सरप्राइजिंग है उन्हें हॉल के लिए ही रखना चाहिए ताकि उनका मज़ा दो गुना हो जाए पर यह शॉट है बहुत स्रैटिसफाइंग पता है अगर DC यहां हेंरी कैविल को भी दिखा देता कमजोर सूपरमैन की तरह तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो दोस्तो यह था ब्रेकडाउन दा फ्लैश के ओफिशल टेलर का मुझे इसी तरह की उमीद थी DC से और मैं यहीं उमीद रखूँगा आने वाले रीबूट से भी और फिर बेगान उसको इटेल मिस हो गई हो यह आपको नए फैक्टेस वीडियो से एडिटेड तो तक यह जिस दमा सिना और सुपर शुपर पीस